वरिष्ट नेता, केंद्रिय मंत्री और लोकसभा चुनाओद दोहजार चौबिस के घोषना पत्र समीती के माननिय सहसें हो जक, श्री प्यूस गोईल जी आपको संबोधित करेंगे, बगल में पार्टी के राष्टिय महमंत्री और गोषना पत्र समीती के माननिय सदस विनोत तावरे जी भी हैं, आप भी संबोधित करेंगे, मेरा विनमर निवेदन है माननिय प्यूस जी से के आपको संबोधित करेंगे. धलवाद संजय जी, आज घोष्णापत्र समिती की मतुपूर्ण बैठक मान्य रक्षा मंत्री श्री राधनाच सिंग जी की अध्यक्षता में केंद्रिय कारले में संपन हुई, उसमें राधनाच जी सहित आठ केंद्रिय मंत्री थे, तीन मुख्य मंत्री बुपेंद्र पटेल जी, विश्टुदेव साही जी, डॉक्टर मोहन यादव, तीन मुख्य मंत्री भी आए थे, अन्य कई वरिश्ट नेता जो समिती के सदस्य हैं, सभी की उपस्तिती में, बड़ी सार्थक चर्चा हुई, अलग-अलग विश्यों के उपर सभी ने अपने सुझाओ, अपने अमूल्य विश्यों के उपर क्या किया जा सकता है किस पकार से आगे के विक्सित भारत 2047 के रोड मैप में पार्टी की क्या रूप रहेगी, सरकार की क्या रूप रहेगी, इसके विश्यों में, प्रधान मंत्री नरेंद्र मोदी ज चर्चा किये, इसके पहले लगबग 35 दिनों तक आम समान्य वक्तियों तक पहुचने के लिए उनके सुझाओ लेने के लिए 900 सूला विडियो वैंस देश भर में गई उन्होंने ब्रह्मन किया, 3500 से ज्यादा विधानसभा शेत्रों में उनका दोरा रहा, और 100 शेरों में बिन बिन समाज के प्रतिश्टित लोगों से मिलना व्यवसाय गटों के साथ, एस्सोसेशन, ट्रेड और इंडस्ट्री एस्सोसेशन के साथ, बुद्धी जीवी संगठनाओं के साथ, 100 से अधिक शेरों में सभाय मीटिंगें रखी गई, जिसमें हजारों अलग-अलग सु संकलन किया, एक मिस्ट कॉल अभ्यान भी भारतिय जन्ता पार्टी ने चलाया था देशपर में, और लगबग पौने 4 लाख सुझाओ, उस मिस्ट कॉल अभ्यान के द्वारा लोगों से संपर्क किया गया, जिन्होंने भी इच्छा व्यक्की के कुछ बात करना चाहते हैं, कुछ बताना चाहते हैं, वो भी सुझाओं को संकलन करके, उसका भी एक डेटाबेस हम सब के पास उपलब था, साथी साथ नमो एप पे, जिसकी आज के दिन बहुत व्यापक देश भर में इस्तमाल होता है, उसकी रीच है और लोग जुड़े हैं नमो एप के साथ, उसमें भी एक लाग सत्तर हजार के आसपास सुझाओं आए हैं, ये अपने हाप में दर्शात है कि देश की जनता में कितना उच्सा है, और कितना सहभागयता के साथ, प्रधार मंत्री नरेंदर मोदी जी के नित्रत्तु में भारतिय जनता पार्टी जिस इस चुनाओं में जब न इतना लोगों के बीच विश्वास है कि मोदी है तो मुनकिन है और इसलिए इतने बड़ी संख्या में लोगों ने अपने अलग-अलग सुझाओं से हमको लाब दिया है, इन सब सुझाओं का एक प्रकार से बेस बनाते हुए, इनको संकलन करते हुए, आज बड़ी सार्थ बड़ी सार्थ अलग-अलग से बिचलन का लुद़ी सार्थ जोंटन का लेष्या में का लए मुन antin i address इतने obsa क्रानी में अगला क्या से बनाते हुए, इनको नतार एक प्रकार सीब्गों से बनाते हुए, तो में का लग-अलग सुझाओं का लितने के दिया है, इन सुझा और थोड़ा समय लिया है अब यह समिती पुना कुछ दिनों बाद मिलेगी इन सुजाओं के उपर सभी सदस्य अपने अपने विचार भी लेके आएंगे और इन सुजाओं के उपर थोड़ी बहुत स्टडी करके इन सुजाओं को अगली बैठक में पर्तिय जनता पार्टी हर एक संकल पत्र में हर एक विशय को बड़ी गंबीरता से लेती है बड़ी गंबीरता से विचार भी मर्ष करके उसको संकल पत्र में लेती है तो हमारे पार्टी का जो रोबस्ट मेकैनिजम है जिससे संकल पत्र बनता है उस रोबस्ट मेकानिजम के तहट इस बार का संकल पत्र का भी ये पहला दोर है कुछी दुनों में इसको फाइनल किया जाएगा बहुत बहुत थन्यवाद